लेकिन दोस्तों ये बताने से पहले कि कौन से phone लेने चाहिए, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस प्राइसिंग में कौन से phones को आपको इग्नोर करना चाहिए। लेकिन जब सेल के बाद में आपको पंद्रह सोलह हज़ार रुपये वाले phone बारह तेरह हज़ार रुपये प्राइस मिल रहे हैं तो दोस्तों ये बिल्कुल भी वर्थ नहीं रखता है। नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अमित और आज की इस वीडियो में दोस्तों हम बात कर रहे हैं top five best five G smartphones की, जो कि आप खरीद सकते हैं under 15000 रुपीज़ की प्राइस में इस महीने। और इस महीने दोस्तों Flipkart और अमेजन पे सेल भी चल रही है, तो काफ़ी अच्छे डिस्काउंट ऑलरेडी अवेलेबल हैं दोस्तों। तो अच्छा टाइम है, आप smartphone को बाय कर सकते हैं और ऑलमोस्ट वैसा ही प्राइसिंग है दोस्तों जैसे कि हमने बिग बिलियन डेज सेल में देखा था। तो चलिए, अगर आपका बजट भी दोस्तों दस हज़ार से लेकर पंद्रह हज़ार रुपये के बीच में है तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल होने वाली है, इसीलिए बने रहिएगा हमारे साथ इस वीडियो में। लेकिन दोस्तों ये बताने से पहले कि कौन से phone लेने चाहिए, उससे पहले मैं आपको ये बता दूं कि इस प्राइसिंग में कौन से phones को आपको इग्नोर करना चाहिए, कौन से phones आपको नहीं लेने चाहिए। उनमें सबसे पहले आता है दोस्तों ओप्पो का, ओप्पो के ट्वेल्व एक्स की मैं बात कर रहा हूँ, जिसका प्राइसिंग बारह तेरह हज़ार रुपये के आसपास आपको मिलेगा। यह phone दोस्तों अब इस प्राइस में बिल्कुल भी वर्थ नहीं रखता है, क्योंकि काफ़ी अच्छे ऑप्शन और अवेलेबल हैं। हालांकि अगर इसका प्राइसिंग दस हज़ार के आसपास होता तो डेफिनेटली यह phone मैं आपको रिकमेंड कर सकता था। दूसरा दोस्तों Moto G sixty four five G, जो कि अभी आपको लगभग चौदह हज़ार रुपये प्राइस मिल रहा है। यह phone भी दोस्तों काफ़ी सारे लोग रिकमेंड कर रहे हैं, लेकिन आपको ये अभी नहीं लेना चाहिए, क्योंकि लगभग चौदह हज़ार रुपये प्राइसिंग में और काफ़ी सारे अच्छे ऑप्शन अवेलेबल हैं। अगर यहाँ पर कोई डिस्काउंट होता और यह phone हमें लगभग बारह हज़ार रुपये प्राइस मिलता तो फिर यह phone अच्छा हो सकता था, लेकिन चौदह हज़ार रुपये के हिसाब से दोस्तों मुझे लगता है कि आपको नहीं परचेस करना चाहिए। और तीसरा आता है दोस्तों रेडमी की तरफ से Redmi 13 5G। इसका प्राइसिंग करीब आपको तेरह हज़ार रुपये के आसपास देखने को मिलेगा। पहले दोस्तों जब सेल नहीं होता है तो ये इस प्राइस में ठीक है, लेकिन जब सेल के बाद में आपको पंद्रह सोलह हज़ार रुपये वाले phone बारह तेरह हज़ार रुपये प्राइस मिल रहे हैं तो दोस्तों ये बिल्कुल भी वर्थ नहीं रखता है। तो ये तीन phone दोस्तों पर्टिकुलरली जो कि काफ़ी सारे लोग रिकमेंड कर रहे थे। इसके अलावा भी और काफ़ी सारे ऑप्शन हैं, जैसे कि वीवो की वाई सीरीज़, ये आपको नहीं लेनी चाहिए। अगर आपको वीवो में ही phone चाहिए तो वीवो की टी सीरीज़ दोस्तों अच्छी वैल्यू फॉर मनी होती है, वहाँ पर अच्छे डिवाइसेस आपको देखने को मिल जाते हैं। तो कुछ ऐसे phone से आपको दोस्तों बचना चाहिए। चलिए अब चलते हैं दोस्तों मेन वीडियो की तरफ। Top five best five G smartphone जो कि आप खरीद सकते हैं under 15000 रुपीज़ की प्राइस में। सभी phones के लिंक्स आपको नीचे डिस्क्रिप्शन मिल जाएंगे, यहाँ पे जाकर आप इनकी करंट प्राइसिंग और ऑफर को चेक कर सकते हैं। स्टार्ट करते हैं दोस्तों नंबर फाइव के साथ, और नंबर फाइव पे है दोस्तों iQOO का iQOO Z9x 5G। इसका प्राइसिंग करीब ग्यारह हज़ार रुपये के आसपास आपको मिल जाएगा दोस्तों सेल में। और अगर आपका बजट दोस्तों दस ग्यारह बारह हज़ार रुपये है तो मुझे लगता है कि ये best phone भी होने वाला है, क्योंकि सबसे पहले स्नैपड्रैगन सिक्स जेन वन चिपसेट के साथ में आपको देखने को मिलता है दोस्तों। तो phone का परफॉर्मेंस सच में काफ़ी इंप्रेसिव है दोस्तों। यहाँ पर करीब छः लाख के आसपास के बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। डेली यूजेज में कोई भी इशूज़ नहीं है, इनफैक्ट आप यहाँ पे अच्छी खासी गेमिंग भी कर सकते हैं। और हाँ, इसको मैंने प्रैक्टिकल भी यूज़ किया है दोस्तों, मेरा इस डिवाइस के साथ में काफ़ी अच्छा सा एक्सपीरियंस रहा है दोस्तों। तो हाँ, परफॉर्मेंस के लिए iQOO Z9x एक बहुत ही कमाल का phone है। इसके अलावा दोस्तों phone का डिज़ाइन आपको ठीक मिलेगा। फ्रंट साइड की बात कर रहे हैं तो एक आईपीएस पैनल है, पंचोल डिस्प्ले के साथ में आपको देखने को मिलता है, वन ट्वेंटी का स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी आपको देखने को मिल रहा है। कैमरा ठीक है दोस्तों, फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में आपको देखने को मिलेगा। अगर मैं बात कर रहा हूँ बैटरी की तो सिक्स थाउजेंड एम एच का बैटरी यहाँ पे मिल जाता है, फोर्टी फोर वाट का चार्जिंग सपोर्ट भी है, ड्यूल स्टीरियो स्पीकर्स भी यहाँ पे दिए गए हैं और आई पी सिक्सटी फोर का रेटिंग भी आपको देखने को मिल जाता है। तो ग्यारह बारह हज़ार रुपये प्राइसिंग में दोस्तों सारी चीज़ें आपको इस phone में देखने को मिल जाती हैं और इसीलिए दोस्तों आज की लिस्ट में आ रहा है नंबर फाइव की पोजीशन पर। नंबर फोर पे आता है दोस्तों नथिंग का Nothing C M F phone one की मैं बात कर रहा हूँ, जिसका प्राइसिंग पहले तो आता था करीब पंद्रह हज़ार रुपये, लेकिन हाँ सेल चल रहा है तो यह फ़ोन आपको लगभग तेरह हज़ार रुपये प्राइसिंग में मिल जाएगा और ये इस फ़ोन के लिए दोस्तों बहुत ही अच्छा प्राइस है। सबसे पहले आपको बता दूं डायमेंसिटी सेवेंटी थ्री चिपसेट के साथ में आपको देखने को मिलता है, तो फ़ोन का परफॉर्मेंस यहाँ पे भी अच्छा होने वाला है। करीब छः लाख के आसपास के बेंचमार्क स्कोर देखने को मिल जाते हैं। प्रैक्टिकल परफॉर्मेंस भी दोस्तों काफ़ी अच्छा रहा है इस डिवाइस के साथ में। अगर मैं बात कर रहा हूँ इस फ़ोन के एक और की हाईलाइट फीचर की, तो वो इसका डिस्प्ले है दोस्तों। इस फ़ोन में आपको सुपर एमोलेड पैनल भी देखने को मिल जाता है। जी हाँ, डिस्प्ले क्वालिटी आपको और कमाल का देखने को मिलेगा। कलर्स आप देख सकते हैं काफ़ी वाइब्रेंट है। फ़ोन का डिज़ाइन दोस्तों बहुत ही अलग है, इस प्राइस में ऐसा डिज़ाइन आपको देखने को नहीं मिलता है। चेंजेबल बैग्स वगैरह भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाते हैं। अगर मैं बात कर रहा हूँ इसके अलावा कैमरा की, तो ये ठीक है, फिफ्टी मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में आता है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी और थर्टी थ्री वोट का चार्जिंग सपोर्ट है। लेकिन इस फोन की एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जिसके लिए आप इस फोन को कंसिडर कर सकते हैं और वो है इसका यूआई। जी हाँ, नथिंग का यूआई दोस्तों बहुत ही अच्छा होता है, बहुत ही ऑप्टिमाइज होता है, मिनिमल सा आपको यहाँ पे देखने को मिलता है, तो इसका यूज़र एक्सपीरियंस और भी अच्छा हो जाता है। लगभग तेरह हज़ार प्राइसिंग में दोस्तों ये नो डाउट बहुत ही कमाल का फ़ोन है। इनफैक्ट जब इसका प्राइसिंग पंद्रह सोलह हज़ार रुपये था तब भी आपको ये फ़ोन रिकमेंड करते थे, तो आज तो दोस्तों ये बहुत ही अच्छी डील के साथ में अवेलेबल है, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं दोस्तों। आज की लिस्ट में आ रहा है नंबर फोर की पोजीशन पर। नंबर थ्री की तरफ चलते हैं दोस्तों, तो ये आता है पोको की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ Poco X six five G की। इसका प्राइसिंग होता था ऑलमोस्ट अट्ठारह हज़ार उन्नीस हज़ार रुपये, लेकिन सेल में आपको ये मिल रहा है लगभग पंद्रह हज़ार रुपये प्राइसिंग में। और दोस्तों ये इसके लिए बहुत ही कमाल का प्राइस मैं कहूँगा, क्योंकि यह फ़ोन आपको मिलता है Snapdragon seven S gen two chipset के लिए, जो कि एक बहुत ही पावरफुल चिपसेट है दोस्तों। इस प्राइसिंग में अभी भी काफ़ी सारे ब्रांड लगभग बीस हज़ार से ऊपर की प्राइसिंग में ही आपको ये चिपसेट ऑफर करते हैं दोस्तों, लेकिन पोको एक्स सिक्स में ये लगभग पंद्रह हज़ार की प्राइसिंग में देखने को मिल रहा है। तो फ़ोन का परफॉर्मेंस दोस्तों सच में काफ़ी कमाल का है, काफ़ी अच्छा सा परफॉर्मेंस आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। अगर मैं बात कर रहा हूँ इसके अलावा दोस्तों इस फ़ोन की एक और की हाईलाइट फीचर की, तो वो हो जाता है इसका डिस्प्ले। यहाँ पर भी आपको सुपर एमोलेड पैनल देखने को मिलता है, वन ट्वेंटी का स्क्रीन रिफ्रेश रेट है। इसके अलावा इस फोन का जो फ्रंट डिजाइन है दोस्तों ये भी काफ़ी खूबसूरत है, क्योंकि बेजल साइज आप देख सकते हैं काफ़ी नैरो आपको देखने को मिलने वाले हैं। ऑलमोस्ट फुल व्यू डिस्प्ले आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है दोस्तों। रियर डिजाइन भी दोस्तों काफ़ी अच्छा है, इनफैक्ट काफ़ी प्रीमियम फील भी हमें देखने को मिलता है। काफ़ी स्लिम और लाइट वेट फ़ोन है। कैमरा 64 मेगापिक्सल का आपको मिलता है, ओआईएस का सपोर्ट आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। कैमरा क्वालिटी भी आपको अच्छा देखने को मिलेगा। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी, सिक्सटी सेवन वोल्ट का fast charging support, Android fourteen, dual stereo speakers, in display fingerprint sensor, ये सारी चीज़ें आपको दोस्तों इस फोन में देखने को मिल रही हैं। तो मेरे हिसाब से दोस्तों पंद्रह हज़ार रुपये प्राइसिंग में पोको एक्स सिक्स बहुत ही कमाल का ऑप्शन है, आप इसे कंसिडर कर सकते हैं। आज की लिस्ट में आ रहा है नंबर थ्री की पोजीशन पर। नंबर टू आता है दोस्तों सैमसंग की तरफ से। मैं बात कर रहा हूँ Samsung Galaxy M thirty five five G की। इसका प्राइस पहले दोस्तों करीब अट्ठारह हज़ार उन्नीस हज़ार रुपये के आसपास आपको मिलता था, लेकिन इस सेल में आपको ये मिल रहा है लगभग फोर्टीन थाउजेंड रुपीज़ की प्राइस में। सबसे पहले तो दोस्तों सैमसंग का सुपर एमोलेड पैनल। जी हाँ, One of the best display मैं कहूँगा कि इस प्राइस में आपको देखने को मिल रहा है दोस्तों। किसी और phone में इतना ब्राइट और इतना बेहतर डिस्प्ले नहीं है। ऐसा डिस्प्ले दोस्तों मुझे तो काफ़ी पसंद है। यहाँ पर मैं वही वन ट्वेंटी का स्क्रीन रिफ्रेश देखने को मिल जाता है। अगर मैं बात कर रहा हूँ दोस्तों इसके अलावा phone के कैमरा की, तो वहाँ पर भी ये phone पीछे नहीं है। 50 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में आता है। ओआईएस का सपोर्ट आपको देखने को मिल जाएगा। Phone में दोस्तों छह हज़ार एम एच का बैटरी है। हालांकि इसकी वजह से ये phone थोड़ा सा भारी जरूर लगता है, लेकिन छह हज़ार एम एच का बैटरी है तो आपको बैटरी बैकअप ज़्यादा देखने को मिलेगा। 25 वाट का चार्जिंग सपोर्ट आपको यहाँ देखने को मिल जाता है। Phone में दोस्तों स्पीकर्स अच्छे हैं, ये मैंने ऑलरेडी चेक कर लिए हैं। यहाँ पर अगर मैं बात कर रहा हूँ सिक्योरिटी की, तो इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट सेंसर आपको मिल जाता है। सैमसंग का वन you आई दोस्तों काफ़ी अच्छे से ऑप्टिमाइज होता है, कोई भी इशूज़ आपको यहाँ पे देखने को नहीं मिलते हैं। इसके अलावा अगर बात कर रहा हूँ phone की परफॉर्मेंस की, तो एक्सिनोस का थर्टीन एटी चिपसेट भी आपको यहाँ पे देखने को मिल जाता है और ये भी दोस्तों अच्छा परफॉर्म करता है इस प्राइस के हिसाब से। मुझे नहीं लगता कि आपको कोई भी इशूज़ यहाँ पे देखने को मिलने वाले हैं। और हाँ, लास्ट में जो डिज़ाइन है वो ठीक है दोस्तों, बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव नहीं है, लेकिन जो बाकी सारी चीज़ें हैं दोस्तों वो इस phone को बहुत ही कमाल का बना देती हैं, स्पेशली इस प्राइस रेंज में। अठारह उन्नीस हज़ार रुपये की प्राइस में फिर भी दोस्तों ये थोड़ा सा ओवर प्राइस लगता था, लेकिन under 15000 रुपीज़ की प्राइस में तो ये one of the best phone है और इसलिए दोस्तों ये आ रहा है नंबर टू की पोजीशन पर। और फाइनली नंबर वन पे दोस्तों रियलमी के दो phones, Realme Narzo 70 turbo और Realme P one five G. अब ये दोस्तों नंबर वन की पोजीशन पे क्यों है? सबसे पहले तो ये दोनों ही phones आपको under 15000 रुपीज़ प्राइस मिल जाएंगे। इनफैक्ट Realme P one तो अभी लगभग तेरह हज़ार रुपये प्राइस में मिल रहा है, तो आप चेक कर लीजिएगा प्राइस इसका करंट। पहले Narzo 70 turbo के बारे में आपको बता दूँ, Dimensity 7300 energy chipset आपको यहाँ पे देखने को मिल रहा है दोस्तों। पावरफुल चिपसेट है, कोई भी आपको इश्यूज देखने को नहीं मिलेंगे। इनफैक्ट गेमिंग के लिए दोस्तों ये काफ़ी कमाल का phone है। B G M I C O D में आप 90 एफ पी एस तक का गेमिंग कर सकते हैं और प्रैक्टिकली दोस्तों यहाँ पर ये देख भी सकते हैं आप। तो गेमिंग और एक्सट्रीम परफॉर्मेंस के लिए दोस्तों Narzo 70 turbo एक कमाल का phone है। सुपर एमोलेड पैनल आपको मिल रहा है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज का स्क्रीन रिफ्रेश है। कैमरा भी ठीक है दोस्तों, 50 मेगापिक्सल के प्राइमरी सेंसर के साथ में आता है। फाइव थाउजेंड एम एच का बैटरी है, 45 वाट का चार्जिंग सपोर्ट वगैरह आपको सारी चीज़ देखने को मिल जाएंगी। Phone का डिज़ाइन ठीक है, लेकिन अगर आपको ये डिज़ाइन पसंद नहीं है तो कुछ और दो ऑप्शन भी अवेलेबल हैं, आप उनको भी चेकआउट कर सकते हैं। Realme UI five point O version के साथ में आपको Android 14 आउट ऑफ बॉक्स ही देखने को मिल जाएगा। In display fingerprint sensor, speakers वगैरह अच्छे आपको देखने को मिलेंगे। तो सारी चीज़ें हैं दोस्तों इस phone में भी। लेकिन हाँ, अगर आपको बहुत अच्छी गेमिंग मतलब एक्सट्रीम गेमिंग के लिए आपको नहीं चाहिए कोई डिवाइस, तो फिर आप Realme P one five G की तरफ जा सकते हैं। इसका प्राइसिंग दो हज़ार रुपये कम है। यहाँ पर आपको Dimensity seven zero five zero chipset देखने को मिलेगा। ये चिपसेट भी दोस्तों ठीक है। बाकी जो फीचर्स हैं, AMOLED display, five thousand M H का बैटरी, फोर्टी फाइव वाट का चार्जिंग सपोर्ट, स्पीकर्स वगैरह, वो दोनों ही phones में बिल्कुल सेम है। तो हाँ, दोनों में से आप कोई भी यूज़ कर सकते हैं दोस्तों, दोनों ही अच्छे डिवाइसेस हैं। under 15000 रुपीज़ के प्राइस में मुझे लगते हैं कि अभी ये best डिवाइस में आते हैं और इसीलिए दोस्तों ये आ रहे हैं नंबर वन की पोजीशन पर। तो कुल मिलाकर दोस्तों ये थे top five best five G smartphone जो कि आप खरीद सकते हैं under 15000 रुपीज़ के प्राइस में। मुझे पूरे में दोस्तों ये वीडियो देखकर आप एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। इस वीडियो को लाइक और शेयर करना मत भूलिएगा। अगर आप चाहते हैं ऐसे ही और वीडियो देखना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा दोस्तों। हम आपसे मिलते हैं अगले ऐसे किसी वीडियो में, तब तक के लिए आपके दिन शुभ रहें। आज का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।